हेलो और स्वागत है आपका simple technology Channel में, जहां हम बात करते हैं technology की दुनिया की latest inventions को एकदम simple भाषा में। आज हम बात करेंगे nanobots की। गूगल के पूर्व वैज्ञानिक के कुर्ज़वेल के अनुसार मनुष्य केवल सात सालों में, यानी कि साल 2030 तक nanobots की मदद से अमरता या कहीं इमॉर्टलिटी को प्राप्त कर लेगा। तो क्या आप भी nanobots की दुनिया को जानने के लिए उत्सुक हैं? तो चलिए आज हम explore करते हैं इस अनोखी technology को। इस वीडियो में हम इस complex technology का काम करने का तरीका जानने की कोशिश करेंगे, कैसे ये technology दवाई से लेकर पर्यावरण की सफाई तक हमारे जीवन में संभावित प्रभाव डाल सकती है, और साथ ही ये भी जानेंगे कि कैसे nanobots विभिन्न इंडस्ट्रियों में क्रांति ला रही है। कल्पना कीजिए इतने सूक्ष्म robots की जो हजारों की तादाद में हमारी कल्पना से परे कार्य को करने के लिए सुई की नोक पर फिट हो सकते हो। ये बातें आपको साइंस फिक्शन की तरह लग सकती है, लेकिन ये वास्तविक के करीब है। और जब भी आपके पास नई तकनीक होती है तो उससे जुड़े नए खतरे भी होते हैं। nanotechnology अत्यंत छोटी चीजों के विज्ञान और engineering का क्षेत्र है। इसमें बहुत छोटे मटेरियल्स और डिवाइसेस के साथ काम करना शामिल है, जिसे आप सामान्य microscope से भी नहीं देख सकते। एक nanometer इंसानी बाल की चौड़ाई से एक लाख गुना छोटा होता है। इन छोटे ब्लॉक्स के साथ वैज्ञानिक और इंजीनियर्स बेहद ही सूक्ष्म मशीन और अद्भुत चीजें बना सकते हैं। ये सूक्ष्म मशीनें सभी प्रकार के सहायक काम कर सकती हैं, जैसे कि हमारे शरीर के अंदर चीजों को ठीक करना या फिर पर्यावरण से प्रदूषण को साफ करना। अब बात करते हैं nanobots की। nanobots नैनो robots का शॉर्ट फॉर्म है, जिसमें nanotechnology की मदद से अविश्वसनीय रूप से छोटी मशीनें या उपकरण का उपयोग किया जाता है। nanobots engineering, technology, chemistry और biology का विज्ञान है। और simple भाषा में बात करें तो nanobots एक छोटी मशीन या उपकरण है जो नैनो स्केल पर संचालित होती है, जिसे nanometer में नापा जाता है, जिसका मतलब है कि ये जटिल कार्य करने की क्षमता रखते हैं। इन छोटे robots को मॉलिक्यूलर या सेलुलर स्तर पर विशिष्ट कार्य को करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिसका निर्माण nanotechnology का उपयोग करके परमाणु और मॉलिक्यूलर स्तरों पर किसी पदार्थ में कुछ हेरफेर और नियंत्रण करना शामिल है। वैसे तो ये अलग-अलग भागों से बने होते हैं, आमतौर पर कार्बन नैनोट्यूब से, और किसी कार्य को पूरा करने के लिए इन्हें program किया जाता है, जो कि बिजली द्वारा संचालित होते हैं। तो ये सब कैसे शुरू हुआ? खैर, उन्नीस सौ उनतीस में American theoretical physicist Richard Feynman ने एक भाषण दिया था, जिसका टाइटल था there is plenty of room at the bottom.
इसमें Feynman ने एक ऐसे दिन की कल्पना की जब मशीनों को छोटा किया जा सकेगा और ढेर सारी सूचनाओं को छोटी संरचनाओं में एनकोड किया जाएगा। हालाँकि Feynman नोबेल पुरस्कार विजेता थे, लेकिन उन्हें कुछ दशकों तक काफ़ी हद तक नजरअंदाज किया गया। खैर, फिर 1986 में इंजीनियर के एरिक ड्रेसलर ने अपनी book engine of creation the coming era of nano technology में Feynman के भाषण का हवाला देते हुए कहा कि ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहाँ पूरी की पूरी लाइब्रेरी एक शुगर क्यूब साइज़ की चिप पर फिट हो सकती हो। ड्रेक्सलर ने इन मशीनों के लिए सभी प्रकार के उपयोग देख रखे थे। बाहरी उपयोग जैसे हवा से कणों को हटाकर पर्यावरण प्रदूषणों को साफ़ करना। इंटरनल समाधान भी थे, जैसे कि बीमारियों से लड़ना, मानव शरीर में रुकावटों को साफ़ करना इत्यादि। nanobots अभी काफ़ी क्षेत्रों में उपयोग किए जा रहे हैं, जैसे कि मेडिकल ट्रीटमेंट से लेकर मैन्युफैक्चरिंग और पर्यावरण engineering तक। पहले से ही ड्रग डिलीवरी, टिश्यू engineering और यहाँ तक कि स्पेस एक्सप्लोरेशन में इनका उपयोग किया जा रहा है। ये छोटे robots जो नैनोमीटर्स में नापे जाते हैं, आखिर वो काम कैसे करते हैं? nanobots छोटी बैटरी द्वारा संचालित होते हैं और कुछ कार्य को करने के लिए program किए जाते हैं। उन्हें चारों ओर घूमने, अपने पर्यावरण के साथ बातचीत करने और यहाँ तक कि कुछ उत्तेजनाओं का पता लगाने के लिए और प्रतिक्रिया देने के लिए program किया जाता है। उन्हें दिए गए कार्य के आधार पर ये ऑटोनॉमसली चलने के लिए या फिर रिमोट कमांड पर जवाब देने के लिए program किए जाते हैं। कुछ nanobots को स्वयं को इकट्ठा करने और खुद को मरम्मत करने के लिए भी program किया जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि किस प्रकार के nanobots अभी के दौर में मौजूद हैं। जर्मनी में यूनिवर्सिटी ऑफ़ माइंस के श्रोताओं ने वास्तविक दुनिया में सिर्फ़ एक परमाणु से अब तक का सबसे छोटा इंजन बनाया है। जैसे कि आम इंजन हीट एनर्जी को गति में कन्वर्ट करता है, बिल्कुल वैसे ही ये छोटे नैनो Engines काम करते हैं। परमाणु एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कोर में फंसा होता है, जिसे लेजर की मदद से बार बार गर्म किया जाता है और फिर ठंडा भी किया जाता है और यहाँ इसे एक छोटे पिस्टन की तरह आगे पीछे करने का कारण बनता है। ओहायो स्टेट के इंजीनियर्स ने डीएनए ओरिगेमी नामक प्रक्रिया का उपयोग करके जटिल नैनो स्केल मैकेनिकल पार्ट्स का डिज़ाइन और निर्माण किया है। इससे ये साबित किया जा सकता है कि बुनियादी मशीन भागों के निर्माण के लिए उपयोग किए जाने वाले सामान्य डिज़ाइन सिद्धांतों को छोटे पैमाने पर जटिल कंट्रोल कंपोनेंट्स का निर्माण करने वाले डीएनए पर लागू किया जा सकता है। ज्यूरिच ने टेक्नियन रिसर्चर्स के साथ मिलकर लगभग 15 मिलियन मीटर लंबा और 200 nanometer मोटा एक इलेक्ट्रिक नैनो स्विमर विकसित किया है, जो जैविक तरल वातावरण में घूम सकता है। ये नैनो तैराक चुंबकीय रूप से नियंत्रण होते हैं और इनका उपयोग विशिष्ट व्यक्तिगत कोशिकाओं तक लक्षित उपचार पहुँचाने के लिए किया जाता है। बात करें यूनिवर्सिटी ऑफ़ कैम्ब्रिज की तो उन्होंने चींटियों को विकसित किया है। Ants A N T S aquatic nano transducers.
अब ये छोटे इंजन हैं जो किसी भी मोटर या मसल की तुलना में force per unit weight ratio के लगभग 100 गुना अधिक बल देने में सक्षम है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आज के दौर में मौजूद हैं। Bacteria powered nanobots, remote control nano rockets, carbon tube, microsponges और मेटा मटेरियल जो कि काफी शक्तिशाली हैं। तो इन सब का हम कर क्या रहे हैं? nanobots के मुख्य क्षेत्र में सेलुलर लेवल पर ड्रग डिलीवरी शामिल है। यह वास्तव में नए फार्मास्यूटिकल वैक्सीन से आने वाले साइड इफेक्ट्स और दूसरे अनएक्सपेक्टेड रिएक्शंस को सीमित कर सकते हैं। हम बीमारियों का शीघ्र पता लगाने के लिए भी इसका उपयोग कर सकते हैं। नैनोपार्टिकल्स कुछ टिश्यूज में एकत्रित हो जाते हैं और जब एमआरआई से स्कैन किया जाता है तो डायबिटीज जैसी समस्याओं को उजागर करने में मदद मिलती है। nanobots नसों और हमारी आर्टरीज को भी साफ रख सकते हैं। दिल की बीमारियों से लड़ने में मदद करने के लिए धमनियों की दीवारों से रुकावटों और प्लाक को हटा सकते हैं। अब हम कैंसर को कैसे भूल सकते हैं, जिसमें असामान्य तरीके से कोशिकाओं की वृद्धि होती है और धीरे-धीरे ये पूरे शरीर में फैलने लगता है। इसके लिए भी nanobots एक मूल्यवान हथियार हो सकता है। इसमें रेडिएशन या कीमो या फिर सर्जरी के बजाय नैनोथेरेपी का उपयोग करके केवल बीमार कोशिकाओं को टारगेट करके उन्हें खत्म किया जा सकता है। इन सब के अलावा nanobots का अन्य Industries में भी जबरदस्त संभावनाएं हैं, जैसे कि डेटा स्टोरेज। कितने ही पुराने हार्ड ड्राइव्स और पेन ड्राइव्स आप लोगों के पास होंगे। हार्वर्ड के बायो इंजीनियर्स और जेनेसिस्ट ने डीएनए के एक ग्राम में लगभग 700 टेराबाइट्स डेटा को सफलतापूर्वक स्टोर किया है। अब इस स्टोरेज के बारे में सोचिए, ये लगभग 2 लाख एचडी फिल्मों के बराबर है। ये पूरे नेटफ्लिक्स कैटलॉग से भी बड़ा है और वो भी सब एक बूंद में जो कि आपकी छोटी उंगली की नोक पर फिट हो जाए। और जैसे कि ड्रेक्सलर ने दर्शकों को पहले भविष्यवाणी की थी कि ऐसा लगता है जैसे नैनोबोट्स वास्तव में ग्रह को साफ करने में मदद कर सकते हैं। कार्बन नैनोट्यूब स्पंज स्टील से 10 गुना अधिक मजबूत होते हैं, साथ ही 6 गुना हल्के भी।
Elastic, compressible, and flexible, very lightweight, but super hydrophobic, which means it hates water, oleophilic, loves the oil, and it's used for environmental oil spill applications.
अगर आप इन्हें पानी में छोड़ देते हैं तो ये वर्तमान तकनीक की तुलना में फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और फार्मास्यूटिकल्स जैसे प्रदूषणों को 3 गुना तेजी से सोखने में सक्षम है। अब एक आखिरी संभावना पर भी नजर डालते हैं, जो या तो आपको रोमांचित कर देगा या फिर आपको डरा देगा। इसका उपयोग हमारे दिमाग को सीधा इंटरनेट से जोड़ने के लिए भी किया जा सकता है। इसका मतलब है कि हमारे दिमाग को सीधा क्लाउड से जोड़ना। इन्वेंटर और फ्यूचरिस्ट रे कुर्ज़वेल ने कहा है कि 2030 तक ये संभव हो जाएगा। उन्होंने 1990 के दशक से अब तक एक भविष्यवाणियां की हैं। इनमें से 115 घटित भी हो चुकी हैं, जिनमें से केवल 12 एक या दो साल बाद ही खारिज हुई। अगर उनकी लकीर कायम रहती है तो अगले दशक के भीतर ही हमारे बायोलॉजिकल नर्वस सिस्टम को क्लाउड से जोड़ने की नींव रख दी जाएगी।
इससे आप गूगल की संपूर्ण जानकारी तुरंत अपने मस्तिष्क पर पा सकते हैं। जरा सोच कर देखिए, ये क्षेत्र कई Industries में क्रांति लाने का वादा करता है, जिसका वादा बहुत ही बड़ा है। साठ साल पहले जहां nanotechnology सिर्फ एक कॉन्सेप्ट था, वहीं आज ये एनकरेजिंग innovation है। स्वास्थ्य देखभाल से लेकर पर्यावरण, डेटा स्टोरेज और ग्रीन एनर्जी तक nanotech में बहुत लाभ है। लेकिन innovation के साथ साथ हमें जोखिम भी स्वीकारना होगा, खासकर जब हम उस technology के बारे में बात कर रहे हैं जो परमाणु स्तर पर जीवन में हेरफेर कर सकता है। जैसे विज्ञान विकसित होता रहेगा, वैसे nanobots भी सोफिस्टिकेटेड होते चले जाएंगे, साथ ही उनकी खराबी भी अनिवार्य हो जाएगी। लेकिन क्या होगा अगर ये बेहद ही अच्छी तरह से काम करने लगे? क्या होगा अगर nanobots खुद को रेप्लिकेट करना सीख जाते हैं या सेल्फ अवेयर हो जाते हैं? आज हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू। आपको nanobots के बारे में जानकर कैसा लगा? क्या आप इन robots की सेना को अपनी रगों में प्रभावित होते हुए सहज महसूस करना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर शेयर करिएगा। लाइक और सब्सक्राइब करें अगर आज का कंटेंट आपको पसंद आया है तो, और वास्तव में ये हमारे Channel को मदद करता है। ऐसे ही माइंड एक्सपेंडिंग कंटेंट के लिए नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें। अगली बार तक के लिए keep exploring and stay curious.